हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आपका जोरदार स्वागत है आपके अपने चैनल EASY ACADEMICS पे। तो बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास का लाइट चैप्टर, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं mirror formula और उसके magnification और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम। तो बच्चों लाइट चैप्टर में mirror formula बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। और जब, अ, टेंथ क्लास का देखेंगे तो सिलेबस फिजिक्स का बहुत ज़्यादा छोटा होता है, तीन या चार चैप्टर होते हैं। चार चैप्टर में से न्यूमेरिकल्स बनते हैं और न्यूमेरिकल्स बनने में एक इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में ज़्यादा बनते हैं और एक लाइट में बनते हैं। क्लियर है बात? तो उसी से रिलेटेड आज हमारी क्लास है, यानी हमारी क्लास आज mirror formula पे होने वाली है और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर बात? तो सबसे पहले आज की हम क्लास जो हमारी है वो है mirror formula. क्लियर है बात? तो देखो mirror formula आप जब देखोगे तो आपको simple one by V plus one by U that is equal to one by F आपको बुक्स में लिखा हुआ मिलता है। क्लियर है? इसका प्रूफ आपको टेंथ क्लास में नहीं होता है, तो आज हम इसका प्रूफ भी देखेंगे कि इसका प्रूफ आता कहाँ से है और दूसरी बात है कि magnification जो हम पढ़ते हैं वो कहाँ से आता है। क्लियर? आप लोगों को मैं बता देता हूँ, ये वी जो होता है ये क्या होता है? Distance of image from pole. F हमारे पास जो होती है वो क्या होती है? Focal length. और यू जो मेरे पास होता है वो होता है मेरे पास Object distance. ये जितने भी मेजरमेंट हैं सारे हमारे पोल से होते हैं, यानी पोल से हमें डिस्टेंस मेजर करते हैं ये वाले। क्लियर है? तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये mirror formula आता कहाँ से है। जो ये इस फॉर्मूले की जो बात कर रहे हैं ये आता कहाँ से है। क्लियर बात? और मिरर फॉर्मूले का यूज हम न्यूमेरिकल्स में, जैसे मान लो हमें दे दिया कि मिरर से इतनी दूरी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो हमें फाइंड आउट करना होता है कि इसकी इमेज कहाँ पे बनेगी। क्लियर है बात? तो उसी को देखते हैं कि सबसे पहली बात तो कि ये आता कहाँ से है, या mirror formula का जो ये फॉर्मूला हमने लिखा है ये आता कहाँ से है। यहाँ पे हमने तीन चीजें हैं, V, U and F। V हमारे पास हो गया image distance from the pole, U हो गया मेरे पास object distance from the pole and F हो गया मेरे पास focal length. सबसे पहले इसमें फॉर्मूला ड्राइव करने से पहले हम एक चीज और देख लेते हैं, वो होता है मेरे पास साइन कन्वेंशन।
देखो साइन कन्वेंशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस न्यूमेरिकल्स में अगर हम साइन कन्वेंशन गलत ले लेंगे तो हमारे पास आंसर गलत आएगा। साइन कन्वेंशन होता क्या है, जैसे मान लो मेरे पास ये वाला एक mirror है, क्लियर, और ये object यहाँ से यहाँ पे प्लेस्ड है, ये उसका पोल हो गया, क्लियर, और यहाँ पे इसका क्या है, फोकस, क्लियर। तो देखो इससे अगर इस object से अगर मैं देखूं तो इस object से जो रेज जाएगी वो इधर जाएगी, यहाँ पे टकराएगी, क्लियर बात। तो अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन क्या होता है कि जितने भी मेजरमेंट रेज की डायरेक्शन में होंगे वो सारे क्या होंगे, पॉजिटिव, और रेज के अपोजिट डायरेक्शन में जितने भी मेजरमेंट होंगे वो क्या होंगे, नेगेटिव। तो सबसे पहले हमें एग्जाम्पल लिया है हमने कॉनकेव mirror का। किसका एग्जाम्पल लिया है हमें, कॉनकेव mirror. तो ध्यान से देखें तो देखो सबसे पहले मान लो हमें Object distance देखना है। क्या देखना है, Object distance. देखो Object distance हमने बोला पोल से मेजर होगा, तो देखो पोल से हमें Object distance मेजर करने के लिए पोल से हमें किस तरफ जाना पड़ेगा, इस तरफ, क्लियर। तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो देखो रेज मेरी जा रही है इधर और हमें जो मेजरमेंट करना पड़ रहा है वो इधर, देखो अपोजिट डायरेक्शन में हो गया। तो यहाँ पे जो Object distance लिया जाएगा वो क्या लिया जाएगा भैया, नेगेटिव। तो साइन कन्वेंशन में सबसे पहली जो बात हो गई, measurement in the direction of rays taken as positive, सबसे सिंपलेस्ट है ये। देखो यानी इंसिडेंट रेज के डायरेक्शन में जितने भी मेजरमेंट होंगे वो सब पॉजिटिव होंगे। तो इस केस में मैं देखूं, मान लो कि मेरा object यहाँ पे रखा है तो इसका जो यू होगा वो क्या लिया जाएगा, पॉजिटिव, नेगेटिव, सॉरी नेगेटिव क्यों लिया जाएगा, क्योंकि पोल से मुझे देखना है object कहाँ पे रखा है, तो मुझे पोल से मेजरमेंट करने के लिए इधर जाना पड़ेगा और इंसिडेंट रेज इधर जा रही है, तो यू यहाँ पे क्या लिया जाएगा, नेगेटिव। Focal length की मैं बात करूं तो Focal length मेरी क्या होगी यहाँ पे देखो, Focal length पोल से मुझे फोकस के मेजरमेंट, तो ये भी रेज के क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे Focal length में मेरे पास क्या ली जाएगी, नेगेटिव। ठीक है, ये तो हो गया हमारा फोकस, Focal length और Object distance. अब मान लो इमेज मेरी देखो इधर भी बन सकती है, इधर भी बन सकती है, वो डिपेंड करता है कि मेरा object कहाँ पे रखा है। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था। तो मान लीजिए अगर मेरा मेजरमेंट इधर होगा, जैसे नेक्स्ट में देखते हैं, जैसे मान लो ये मेरे पास mirror है, और यहाँ पे मेरा ये object रखा है, रेज इधर जा रही है, तो इधर वाले मेजरमेंट, जैसे मान लो इमेज यहाँ पे बनी कहीं पे, ये इमेज बनी, मान लो, मान लो ये इमेज बनी यहाँ पे कहीं पे, तो देखो इमेज यहाँ पे बनी तो मुझे इधर मेजर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे वी क्या लिया जाएगा इस केस में, पॉजिटिव। अगर मान लो मेरी इमेज यहाँ पे कहीं बनी होती तो मुझे मेजरमेंट करने के लिए पोल से किधर जाना पड़ता, इस डायरेक्शन में जाना पड़ता, तो यहाँ पे वी मेरा क्या लिया जाता, नेगेटिव लिया जाता। तो सिंपल सी बात यह है कि इंसिडेंट रेज के डायरेक्शन में जितने भी मेजरमेंट मुझे करने पड़ेंगे वो लिए जाएंगे पॉजिटिव, और उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या लिए जाएंगे, नेगेटिव। जैसे फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं कॉन्वेक्स mirror, और object रखा है मेरा यहाँ पे, रेज जा रही है इधर। अब हमें पता है इसका फोकस इधर होगा, तो पोल से फोकस जाने के लिए मुझे इधर मेजर करना पड़ेगा, यानी in the direction of rays. तो कॉन्वेक्स के केस में जो focal length मेरी ली जाएगी वो क्या ली जाएगी, ये वाली पॉजिटिव, क्योंकि focal length मेजर करने के लिए मुझे पोल से किस डायरेक्शन में जाना है, इंसिडेंट रेज के डायरेक्शन में जाना है। क्लियर? तो एक तो साइन कन्वेंशन ये वाला हो गया। एक इंपॉर्टेंट साइन कन्वेंशन, जैसे हम हाइट लेंगे तो जैसे मान लो ये मेरे पास mirror हो गया और ये हो गया मेरे पास प्रिंसिपल एक्सिस, तो प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर की तरफ, यानी अगर मुझे मेजरमेंट प्रिंसिपल एक्सिस से, जैसे मान लो ये प्रिंसिपल एक्सिस रेफरेंस पॉइंट हो गया, तो इधर की तरफ हाइट क्या ली जाएगी, पॉजिटिव, और नीचे की तरफ मैं बात करूंगा तो हाइट क्या ली जाएगी, नेगेटिव। सिंपल सा फंडा है बस। मैं मान लेता हूं कि इसको वाई एक्सिस की तरह देख ली, वाई एक्सिस की तरह, तो इधर ऊपर वाला क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और जो नीचे हाइट ली जाएगी वो सारी क्या ली जाएगी, नेगेटिव। तो आपको ये दो साइन कन्वेंशन दिमाग में रखने हैं, आप सारे क्वेश्चन कर लेंगे। क्लियर बात? तो उम्मीद करता हूं आपको ये साइन कन्वेंशन का समझ में आया होगा। अब देखो, अब हमने अभी पढ़ा था mirror formula क्या, कि one by V plus one by U that is equal to one by F. ये आता कहां से है भैया, हमें वो देखना है। क्लियर है बात? ये वाली चीज है। क्लियर? तो इसी को देखते हैं हम। मैं मान लेता हूं यहां पे हमने ये वाला mirror ड्रॉ कर लिया कॉनकेव, ये मेरे पास हो गई प्रिंसिपल एक्सिस, ये हो गया मेरे पास पोल, ये मेरे पास हो गया फोकस, और ये मेरे पास हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, और ये मेरे पास हो गया यहाँ पे object. क्लियर? अब मैं मान लेता हूं कि यहां से जो रेज जाएगी, object से रेज गई यहाँ पे, यहाँ पे टकराई, और टकराने के बाद यहाँ पे कहीं उसने इमेज बना दी आई।
क्लियर है बात यहां तक? अब हमें पता है स्फेरिकल mirror पे अगर हम सेंटर से कोई लाइन ड्रॉ करते हैं स्फेरिकल mirror पे तो वो हमेशा क्या होती है, 90 डिग्री होती है। क्या होती है हमेशा? 90, यानी नॉर्मल होती है। यानी यहां से मैं अगर ये लाइन ड्रॉ करूं तो ये नॉर्मल होगी, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, थीटा, और ये भी एंगल क्या हो जाएगा, थीटा। इस एंगल को मैं मान लेता हूं क्या है मेरे पास, अल्फा, ये वाला एंगल मेरे पास हो गया बीटा, और ये वाला एंगल क्या हो गया मेरे पास, गामा। क्लियर। इस पॉइंट को हम बोल देते हैं ओ, ये हो गया सी, ये मेरे पास हो गया आई, ये हो गया पी, और इस पॉइंट को हम ले लेते हैं आर। क्लियर बात। अब हमें पता है कि जब भी एंगल बहुत ज़्यादा छोटा होता है, जैसे मान लो मैं टेन थीटा की मैं बात करूं, अगर थीटा बहुत ज़्यादा स्मॉल है तो इस टेन थीटा को मैं लिख सकता हूं थीटा। तो एक अप्रोक्सीमेशन यहाँ पे ये लगने वाली है। क्लियर है, नंबर वन बात। अब यहाँ पे मैं अगर ट्रायंगल की बात करूं, इन ट्रायंगल, कौन सी ट्रायंगल, ओ आर सी, यानी ये वाला, यहां पे मैं लिख सकता हूं alpha plus theta that is equal to beta. एक बात clear, interior angle of triangle that is equal to exterior angle of the triangle. तो यहां से अगर मैं थीटा की बात करूं तो थीटा मेरे पास यहां से निकल के आ गया बीटा माइनस अल्फा। क्लियर बात। अब मैं ट्रायंगल की बात करूं सी आर आई, यानी इन ट्रायंगल सी आर आई, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं देखो beta plus theta that is equal to gamma. Clear. तो यहां से थीटा की जो वैल्यू आई वो मेरे पास आ गई गामा माइनस बीटा। अब ये वैल्यू दोनों इक्वल है तो यहां से मैं लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं भैया, कि beta minus alpha that is equal to gamma minus beta. Beta को एक तरफ ले आऊंगा तो इधर हो जाएगा two beta that is equal to alpha plus gamma. ये इक्वेशन मेरे पास निकल कर आ गई। क्लियर है बात यहां तक। अब अगर हम इसमें ध्यान से देखें तो देखो टेन अल्फा क्या लिख सकते हैं, देखो tan alpha, tan alpha perpendicular ये वाला डिस्टेंस अपॉन बेस, तो मैं क्या लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, P R perpendicular upon base. अब देखो बेस जो होगा टेन अल्फा की मैं बात करूं तो ये वाला डिस्टेंस होगा, ये वाला, इसी को क्या बोला जाता है, यू बोला जाएगा, यानी Object distance. यानी बेस की मैं बात करूंगा तो क्या हो जाएगा, पी ओ हो जाएगा। क्लियर है। वहीं पे मैं टेन बीटा की मैं बात करूंगा तो टेन बीटा, अच्छा ये टेन अल्फा को हम अल्फा भी लिख सकते हैं और टेन बीटा को हम लिख सकते हैं बीटा, और टेन बीटा क्या लिखा जाएगा, परपेंडिकुलर यानी P R perpendicular upon base यानी पी सी। और यही डिस्टेंस जो पी सी है इसी को बोला जाता है रेडियस ऑफ कर्वेचर यानी आर। क्लियर बात। थर्ड वन आता है मेरे पास टेन गामा, तो टेन गामा को मैं क्या लिख सकता हूं, परपेंडिकुलर यानी गामा और परपेंडिकुलर यानी P R divide by base क्या हो जाएगा मेरे पास पी आई, और इस पी आई को ही क्या लिखा जाता है, Image distance यानी वी। क्लियर है बात। अब यहां से हम अगर बात करें, देखो मेरे पास इक्वेशन आई थी two tan B two beta, यानी टू बीटा मेरे पास क्या लिखा जाएगा, P R divide by P C that is equal to alpha. Alpha की वैल्यू मैं क्या लिख सकता हूं, P R divide by P O plus gamma की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, P R divide by P I. ये यहां से निकलकर मेरे पास आ गया। क्लियर। यानी हमने जो वैल्यू कंसिडर की थी वो सारी हमने पुट कर दी है जो फॉर्मूला हमारा निकल के आया था। क्लियर बात। तो यहां से आप देखोगे तो देखो P R P R P R cut गया। क्लियर है बात, ठीक है। अच्छा पीसी को मैं क्या लिख सकता हूं, ध्यान से देखना, पीसी को मैं क्या लिख सकता हूं, आर। तो ये मेरे पास क्या बन गया, देखो two by R equal to one by P O क्या बन गया मेरे पास, यू, यानी one by U plus P I क्या बन गया, वन बाई वी। ये वाली इक्वेशन बन गई। अब हमें सिंपल पता है भैया Focal length को क्या लिखा जाता है, आर बाई टू। तो यहां से वन बाई एफ मेरे पास क्या लिखा जाएगा, टू बाई आर. ये वैल्यू उठा के वहां पुट कर देंगे तो मेरे पास आ जाएगा one by F that is equal to one by V plus one by U. यही था मेरे पास क्या हमारा mirror formula. अच्छा जो सारी वैल्यू है जो पुट की जाएगी वो क्या पुट की जाएगी, विद साइन। विद साइन का मतलब अकॉर्डिंग टू जो साइन कन्वेंशन हमारा आएगा वो वाला। क्लियर है बात।
तो यहाँ ये आपका आ गया आपके पास कि mirror formula आता कहाँ से है, वो हमने देखा है। देखो मिरर आपने टेंथ क्लास में आप जब पढ़ोगे एनसीईआरटी बुक्स या आप जब भी आपके टीचर पढ़ाएंगे तो आपको mirror formula आएगा आपके पास कि one by V plus one by U that is equal to one by F. और इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि सारे न्यूमेरिकल्स इसी से सोल्व होते हैं लाइट के। तो आपके दिमाग में आएगा कि एक्चुअल में ये आया कहाँ से, तो हमने वो डेरिवेशन कराया है कि ये आता कहाँ से है। क्लियर? तो आज की क्लास में जो हमारे पास जो निकल के आया कि one by V plus one by U that is equal to one by F. Clear? ये आ गया। अब मेरे पास इसको बोला जाता है mirror formula. अब मेरे पास सवाल आता है कि सर एक magnification और लिखा जाता है एम। Magnification होता क्या है? Height of image divide by height of object, इसको बोला जाता है magnification. क्लियर है? कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे ये मान लो मिरर था मेरे पास, ये object था, यहां से रेज गई थी वो प्रिंसिपल एक्स फोकस से पास हो रही थी, और जो यहां से गई थी वो यहां पे टकरा कर ये इमेज बना रही थी। क्लियर बात? इसको अगर मैं बोलूं तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल मैं ले लेता हूं थीटा, तो ये भी क्या हो जाएगा थीटा। ये वाली दूरी, ये वाली दूरी कितनी थी मेरी u, और ये वाली दूरी मेरी क्या हो गई v। ये मेरे पास क्या हो गया हाइट ऑफ object, और ये मेरे पास क्या हो गया हाइट ऑफ इमेज। तो magnification एक्चुअल में क्या हो गया, magnification हो गया कि height of image divide by height of object. अब ये तो ठीक है, अब एक्चुअल में अगर हम यहां से देखें ट्रायंगल, इस ट्रायंगल को, अपर वाली ट्रायंगल को देखें तो यहां से क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, इस वाली, तो टेन थीटा क्या लिखा जाएगा, परपेंडिकुलर यानी height of object divide by base मेरे पास क्या हो गया यू। ठीक है, नीचे बात की जाए टेन थीटा की, तो टेन थीटा क्या लिखा जाएगा, height of image divide by v। Clear बात। अब यहां से ये दोनों इक्वल है तो मैं लिख सकता हूं, देखो H naught divide by U that is equal to H I divide by V। तो यहां से आ गया H I divide by H naught that is equal to V by U. Clear बात। तो यहां से अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूं तो height of image divide by height of object, तो उसको लिख सकते हैं माइनस वी बाई यू। अब सवाल ये आ गया सर यहाँ पे तो ये आया, तो ये माइनस कहाँ से आ गया भैया? तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमने बोला भी था कि अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन लेने हैं सारी चीजें। तो जो ये हाइट ऑफ इमेज है ये नीचे की तरफ है, यानी हमने बोला था प्रिंसिपल एक्सिस से जितनी भी हाइट नीचे की तरफ ली जाएगी वो सारी नेगेटिव ली जाएगी। तो यहां से magnification क्या आ गया मेरे पास, माइनस वी बाई यू।
हाँ, अगर आपसे बात की जाए मैग्नीट्यूड ऑफ magnification, क्लियर, तो वो हो जाएगा मेरे पास v बाई you. और यहाँ पे जो ये v और u है ये दोनों किसके साथ पुट करने हैं हमें, विद साइन पुट करने हैं। किसके साथ पुट करने हैं, विद साइन। विद साइन का मतलब होता है कि हमें अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन इनकी वैल्यू पुट करनी है। क्लियर। तो अभी हमने जो सीखा वो दो चीजें सीखी हम। एक तो हमने सीखा है mirror formula, यानी one by V plus one by U that is equal to one by F. एक तो हमने ये चीज सीखी है। दूसरा हमने सीखा है magnification H I divide by H naught that is equal to minus V by U. यहाँ पे जो वी है वो मेरे पास क्या है, Image distance, यू क्या है मेरे पास, Object distance, और जो एफ मेरे पास है वो मेरे पास क्या है, Focal length. और यहाँ पे जो आपको ध्यान रखना है वो क्या रखना है, सभी को पुट करना है किसके साथ, विद साइन, विद साइन करना, पुट विद साइन। यानी जब भी हम न्यूमेरिकल्स करेंगे इन फॉर्मूले का यूज करके तो हमें ये सारी की सारी क्वांटिटी हमें विद साइन पुट करनी है। जैसे सबसे पहले हम सिंपलेस्ट स्टार्ट करते हैं कि मान लीजिए आपके पास ये है एक mirror जिसकी Focal length दे रखी है 20 सेंटीमीटर और इससे ऑब्जेक्ट जो रखा है वो रखा है यहाँ से 30 सेंटीमीटर। क्लियर है। और हमें फाइंड आउट क्या करना है, find out image distance. Image distance हमें फाइंड आउट करना है। देखो भैया, ध्यान देने वाली बात जो यहाँ पे है वो क्या है कि हमें साइन कन्वेंशन का ध्यान रखना है। देखो हमारे पास जो mirror formula है वो क्या है, one by V plus one by U that is equal to one by F. ये है। इसमें तीन चीजें हैं आपके पास, Focal length है, Object distance है और क्या है, Image distance है। तीन में से कोई भी दो चीज हमें गिवन होगी और तीसरी हमें निकालनी है। बड़ा सिंपल सा है फंडा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, प्रॉब्लम आती है साइन कन्वेंशन। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे Focal length 20 दी गई है, तो एक्चुअल में जो Focal length मेजर होगी ना पोल से इधर की तरफ होगी कॉनकेव mirror की, तो ये रेज के अपोजिट डायरेक्शन में मेजर होगी। तो यहाँ पे जो Focal length हम फॉर्मूले में पुट करेंगे वो क्या पुट करेंगे, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। दूसरी बात, Object distance भी पोल से मुझे इधर मेजर करना है जो इंसिडेंट रेज के डायरेक्शन के क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है। तो यहां से जो यू भी लिया जाएगा वो मेरे पास क्या लिया जाएगा, माइनस थर्टी।
अब ये दोनों चीजें उठा के हमें कहाँ पुट कर देनी है, मिरर फॉर्मूले में पुट कर देनी है और हमारे पास v की वैल्यू आ जाएगी। जैसे देखो तो one by v plus one by u और u क्या आ जाएगा, one by minus thirty that is equal to one by f यानी माइनस ट्वेंटी, ये आ गया। ऐसे पुट करनी है, इसको बोला जाता है कि हमें वैल्यू विद साइन पुट करनी है। ये, ये जो वैल्यू आई है ये क्या आई है, बाय साइन कन्वेंशन आई है, जो हमने इससे पहले सीखा था। क्लियर है बात। अब यहाँ पे मैं पुट करूंगा one by v, one by v हमें निकालना है प्लस, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास minus one by thirty that is equal to minus one by twenty. तो यहाँ से one by v that is equal to minus one by twenty plus one by thirty, तो यहाँ एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास sixty minus three plus two, तो यहाँ से वन बाई वी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई सिक्सटी, और v की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो आ जाएगी माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या हुआ, माइनस सिक्सटी का मतलब क्या हुआ, माइनस साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो इमेज बन रही है वो भी किधर बन रही है, इस तरफ मेजर करना पड़ेगा हमें। क्लियर है। या हम बोल सकते हैं माइनस साइन आने का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि इमेज कैसी है, रियल इमेज। या हम बोल सकते हैं उधर ही इमेज बनी है जिधर मेरा ऑब्जेक्ट रखा है। क्लियर है बात। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आया होगा। क्लियर बात। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और लेते हैं। जैसे मान लो आप लोगों के पास ये दे दिया है, Focal length दे दी ट्वेंटी सेंटीमीटर, और जो मेरा ऑब्जेक्ट रखा है यहाँ से वो रखा है यहाँ से सिक्सटी सेंटीमीटर। क्वेश्चन क्या है, वही क्वेश्चन है, फाइंड आउट Image distance. हमें Image distance कैलकुलेट करना है। देखो सबसे पहले तो जब भी न्यूमेरिकल्स आए तो सब आपके दिमाग में सबसे पहली जो चीज आनी चाहिए वो है Mirror formula, यानी one by v plus one by u that is equal to one by f, ये आनी चाहिए, नंबर वन बात है ये। अब इसमें हमें दो चीजें गिवन है, एक तो ये Focal length गिवन है और एक हमें you given है। तीसरी चीज जो हमें है वो हमें फाइंड आउट करनी है। भाई जो मिरर फॉर्मूले में तीन चीजें हैं, image distance, object distance and focus, focal length, जिसमें से दो हमें गिवन है, तीसरी हमें फाइंड आउट करनी है। तो अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन तो देखो रेज इधर जा रही होगी और फोकस जो इसका मेजर होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, यानी अपोजिट डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे according to sign convention focal length क्या लिखी जाएगी, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। एक बात।
एक चीज हमें क्लियर हो गई। दूसरी, अगर मैं Object distance की बात करूं तो Object distance भी तो इधर ही मेजर होगा, यानी रेज के डायरेक्शन के अपोजिट। तो यहाँ पे मेरा जो u लिखा जाएगा वो भी कितना लिखा जाएगा, माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। तो इसको अगर हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे one by v plus one by u that is equal to one by f, तो one by v plus one by u कितना आ जाएगा, one by minus sixty minus one by twenty. तो यहाँ से लिख सकता हूँ मैं one by v that is equal to one by sixty minus one by twenty that is equal to sixty one minus three. तो v की वैल्यू आ जाएगी माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अच्छा माइनस देखो अगर मेरे पास v आता है पॉजिटिव, अगर v आता है मेरे पास पॉजिटिव तो यानी इमेज कहाँ बनती, इस डायरेक्शन में बनती। अगर v आता है मेरे पास नेगेटिव तो मेरी इमेज किधर बनेगी, इधर। या मैं बोल सकता हूँ इसका मतलब नेगेटिव आने का मतलब क्या हो गया, रियल इमेज। कैसे इमेज हो गई, रियल इमेज हो गई। क्लियर है बात? तो ये मिरर फॉर्मूले से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स कैसे सोल्व करते हैं हमने अभी वो सीखा है। क्लियर बात? एक एग्जांपल हम ऐसा लेते हैं जिसमें हमारा v पॉजिटिव आए, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक मिरर है जिसकी Focal length हमें गिवन है 20 सेंटीमीटर। अच्छा हमेशा focal length 20 सेंटीमीटर गिवन होगी, तुम्हें आइडिया लगाना है साइन कन्वेंशन से कि वो पॉजिटिव होगी या नेगेटिव। ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है जिसकी यहाँ से दूरी दे रखी है 10 सेंटीमीटर। क्वेश्चन क्या है, find out image distance, find out image distance. Clear बात? तो देखो सबसे पहले according to sign convention focal length हम लिखेंगे एफ, तो वो लिखी जाएगी माइनस ट्वेंटी, क्योंकि पोल से मुझे रेज आएगी इधर और फोकस मान लिया हमने यहाँ कुछ होगा इसका, तो Focal length मेजर करने के लिए हमें इधर जाना पड़ेगा क्योंकि सारे मेजरमेंट हमने बोला पोल से होते हैं। क्लियर बात? अब Object distance के लिए भी मुझे इधर ही जाना पड़ेगा, opposite to the rays direction. तो यहाँ पे जो u है मेरे पास वो भी क्या लिया जाएगा, माइनस टेन सेंटीमीटर। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, Image distance फाइंड आउट करना है। तो वही है क्या, one by v plus one by u that is equal to one by f.
तो यहाँ पे one by v plus one by u put करेंगे तो क्या आ जाएगा, one by minus ten equal to minus one by twenty. ये इधर चला जाएगा तो हम क्या लिख सकते हैं, one by v that is equal to one by ten minus one by twenty. तो one by v that is equal to यहाँ पे क्या आ गया, ट्वेंटी, टू माइनस वन, तो v की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर। क्लियर है बात? ट्वेंटी सेंटीमीटर आने का मतलब क्या है कि जो मेरी इमेज बनेगी वो किधर बनेगी, इस डायरेक्शन में, यानी यहाँ पे कहीं बनेगी। क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे पॉजिटिव नहीं आया तो इसका मतलब कैसी इमेज, यहाँ पे नेगेटिव नहीं आया तो इसका मतलब कैसी इमेज बनेगी, वर्चुअल इमेज। कैसी इमेज बनी, वर्चुअल इमेज। क्लियर बात? तो हमने ये तीन न्यूमेरिकल्स देखे जिसमें हमने इमेज फाइंड आउट किया है, Image distance कैसे फाइंड आउट करते हैं वो देखा हमने। ठीक है, अब हम आगे डिस्कस करते हैं कि मान लीजिए ये तो हमने कॉनकेव मिरर के देखे हैं सारे, अब हम ले लेते हैं कॉन्वेक्स मिरर जिसकी Focal length हमें गिवन है ट्वेंटी सेंटीमीटर और जो ऑब्जेक्ट रखा है वो यहाँ पे रखा है, जिसकी यहाँ से दूरी मान ली हमने दे दी सिक्सटी सेंटीमीटर, सिक्सटी सेंटीमीटर। अब हमें जो फाइंड आउट करना है बच्चे, वो फाइंड आउट करना है image distance. Find out image distance. Image distance हमें फाइंड आउट करना है कि जो मेरी इमेज बन रही है वो कहाँ पे बनेगी। क्लियर है? तो देखो सबसे पहले साइन कन्वेंशन से देखें तो इसकी जो Focal length, देखो रेज जाएगी इधर और जो इसकी Focal length होगी वो यहाँ पे होगा फोकस, तो Focal length जो मेजर होगी वो इधर होगी। इसका मतलब जो Focal length यहाँ पे साइन कन्वेंशन से ली जाएगी वो ट्वेंटी सेंटीमीटर पॉजिटिव ही ली जाएगी। क्लियर बात? दूसरा जो मेरे पास आता है Object distance, तो देखो ऑब्जेक्ट इधर है तो रेज इधर जा रही है, तो यू जो मेरे पास लिया जाएगा वो लिया जाएगा माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। क्लियर? अब इसको हमें पुट कर देना है किसमें, मिरर फॉर्मूले में, तो हमारे पास v की जो वैल्यू आ जाएगी, तो यहाँ से अगर मैं देखूं तो मेरे पास देखो mirror formula one by v plus one by u that is equal to one by f. तो one by v plus u की मैं बात करूं तो क्या जाएगा, one by minus sixty, focal length one by twenty.
अब यहाँ से मैं वन बाई वी निकाल सकता हूँ, one by sixty plus one by twenty that is equal to LCM लेंगे सिक्सटी, वन प्लस थ्री, तो ये आ जाएगा v की वैल्यू आ गई sixty divide by four that is equal to fifteen by two centimetre. इसका मतलब इसकी इमेज पॉजिटिव आई है। देखो v की वैल्यू पॉजिटिव आने का मतलब क्या है, जो इमेज बनेगी वो भी पोल से इधर बनेगी, in the direction of rays. Rays इधर जा रही है तो इमेज किधर बनी, इधर। और v पॉजिटिव आने का मतलब ही क्या है भैया, वर्चुअल इमेज बनेगी। कैसी इमेज बनेगी, वर्चुअल। अब यहाँ पे आप ऐसे याद रख सकते हो, देखो अगर मेरे पास है कॉनकेव मिरर तो Focal length ली जाएगी क्या, नेगेटिव, और है मेरे पास कॉन्वेक्स मिरर तो Focal length ली जाएगी पॉजिटिव। न्यूमेरिकल सोल्व करने के लिए आप ये सिंपल दो तीन चीजें याद रख सकते हो, इनकी हेल्प से भी आप सोल्व कर सकते हो। क्लियर बात। ये हमने सिंपल आपको मिरर फॉर्मूले का यूज करना सिखाया कि आपको कैसे करना है। अभी हम देखेंगे कि Magnification भी निकालना है, मतलब प्रॉब्लम्स ऐसी आ जाए जिसमें हमें Magnification भी निकालना हो साथ साथ। जैसे मान लीजिए आपके पास ये है कॉनकेव मिरर जिसकी Focal length है ट्वेंटी और ऑब्जेक्ट जो रखा है वो हमारा रखा है यहाँ से थर्टी सेंटीमीटर की दूरी, और ये जो हाइट दे रखी है वो दे रखी है फोर सेंटीमीटर। क्वेश्चन क्या है, find out image distance and its magnification and nature of the image. ये आपको तीन चार चीजें कैलकुलेट करनी है। आपके दिमाग में देखो सबसे पहले होना क्या चाहिए कि mirror formula, magnification का फॉर्मूला, ये सब होना चाहिए। तो देखो मिरर फॉर्मूला देख लेते हैं सबसे पहले। मिरर फॉर्मूला तो हो जाएगा one by V plus one by U that is equal to one by F. Magnification हो जाएगा height of image divide by height of object that is equal to minus V by U. ये दो चीजें आती हैं तो आप लोग इस न्यूमेरिकल्स को बड़े आसानी से कर सकते हो, कोई ज्यादा वो है नहीं। साइन कन्वेंशन देखें तो Focal length इधर मेजर होगी और रेज मेरी इधर जा रही है, तो Focal length जो मेरी ली जाएगी वो ली जाएगी minus twenty centimetre. Object distance जो लिया जाएगा वो भी इधर मेजर हो रहा है तो वो लिया जाएगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ से v की वैल्यू निकालो तो one by V plus one by U that is equal to one by F.
वन बाई यू आ जाएगा यहाँ से minus one by thirty, that is equal to minus twenty. Clear? तो यहाँ से जब हम v की वैल्यू निकालेंगे तो v मेरे पास आ जाएगा minus sixty centimetre. Last problem में हमने सेम प्रॉब्लम की भी है, उसी का समझो उसमें हमने कुछ ऐड किया है, कुछ ऐड किया है ऐसे समझो। तो यहाँ से हम निकालेंगे तो ये मेरे पास ये आ गया v। अब देखो v से एक बात तो पता चल गई कि इमेज मेरी इधर बनेगी, नेगेटिव है तो इमेज क्या है, रियल इमेज है। V नेगेटिव आने का मतलब क्या है, रियल इमेज है। तो नेचर की एक बात तो आ गई। दूसरा, अब Magnification निकालेंगे तो Magnification क्या होता है, height of image, height of object, या मैं लिख सकता हूं माइनस वी बाई यू. ये सब साइन के साथ पुट करने होते हैं। तो ये आ गया माइनस वी की वैल्यू कितनी आई, माइनस सिक्सटी, और यू की वैल्यू मेरे पास कितनी थी, माइनस थर्टी। तो ये आ गया दो, तो Magnification मेरे पास आया माइनस टू। जब भी अब Magnification का मैग्नीट्यूड मेरा अगर एक से है बड़ा तो इमेज का साइज क्या है, बिगर। और अगर मेरा मैग्नीट्यूड का Magnification है एक से छोटा तो इमेज क्या है, स्मॉलर इन साइज। और अगर मेरा मैग्नीट्यूड आ गया क्या, वन, तो क्या आ जाएगा, इक्वल इन साइज। और इक्वल इन साइज का मतलब जितनी ऑब्जेक्ट की हाइट है उतना ही इमेज की हाइट होगी। अब देखो ये नेचर तो हो गया मेरे पास, रियल इमेज हो गया, बिगर इन साइज हो गया, दूसरी बात रियल हो गया। अब देखो आप लोग देखोगे तो यहाँ पे हाइट निकाल लेते हैं इमेज की, तो Magnification मेरे पास क्या लिखा गया, height of image, height of object. देखो चार है वो भी ऊपर की तरफ है, यानी चार आ गया। ये मैग्नीट्यूड की वैल्यू कितनी निकल के आई, माइनस टू। तो यहाँ से हाइट ऑफ इमेज मेरे पास निकल के आ गई minus two into four, that is equal to minus eight. तो यहाँ से भी पता चल गया कि आठ सेंटीमीटर है इमेज की हाइट। तो देखो बिगर इन साइज है। माइनस साइन का मतलब क्या है, जो इमेज बनेगी वो नीचे की तरफ बनेगी, क्योंकि नेगेटिव आया ना, नेगेटिव का मतलब इससे नीचे की तरफ, नीचे की तरफ का मतलब क्या हो गया, इन्वर्टेड हो गया। यानी अगर मैं नेचर की बात करूं, इमेज के नेचर की, तो नेचर यहाँ पे देखो रियल इमेज हो गया, बिगर इन साइज हो गया, और क्या हो गया, इन्वर्टेड भी हो गई, इन्वर्टेड बिगर इन साइज।
तो ये मेरे पास क्या हो गया, इसका नेचर हो गया इमेज का। क्लियर है बात? तो ये है कि हम कैसे इन न्यूमेरिकल्स को कैसे सोल्व करते हैं, ठीक है। अब आपको एक प्रॉब्लम और लेते हैं छोटी सी, उम्मीद करते हैं आपको बड़े अच्छे से समझ में आएगा। मान लीजिए आपके पास ये है mirror जिसकी focal length दे रखी है 20 सेंटीमीटर और object रखा है 90 सेंटीमीटर पे और ये हाइट दे रखी है 2 सेंटीमीटर। अब साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग देखें तो देखो सबसे पहले लिख लेते हैं हाइट ऑफ object हमें गिवन है कितनी, 2 सेंटीमीटर, और यू हमें गिवन है कितना, इधर मेजर रेज जाएगी इधर मेजरमेंट करना है इधर, तो ये आ गया minus ninety centimetre. Focal length भी इधर ही मेजर होगी तो वो क्या लिखी जाएगी, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। हमें निकालना है Image distance और उसका नेचर। क्लियर बात? तो वही है मिरर फॉर्मूले का हम अगर यूज करें तो देखो one by V plus one by U that is equal to one by F, तो आ जाएगा one by V plus one by U यानी one by minus ninety equal to one by minus twenty. तो ये आ जाएगा one by V that is equal to one by ninety minus one by twenty. तो ये आ गया मेरे पास one eighty two minus nine. तो यहाँ से जो v की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी minus one eighty by seven centimetre. ये v की वैल्यू आ गई भाई, क्लियर है। अब अगर हम बात करें magnification की, तो magnification तो क्या होता है मेरा, height of image divide by height of object that is equal to minus V by U. ये याद रखना, ये दोनों विद साइन पुट करने होते हैं हमें, किसके साथ पुट करने होते हैं, विद साइन। क्लियर है। तो यहाँ पे आ जाएगा देखो माइनस we की वैल्यू क्या आ जाएगी, minus one eighty by seven, और यू मेरे पास कितना आया था देखो माइनस नाइन्टी, तो ये आ गया माइनस नाइन, तो ये कटा, ये आया मेरे पास टू, तो magnification मेरे पास आ गया माइनस टू बाई सेवन। अब अगर आप देखोगे तो देखो पहली बात तो ये है कि magnification अगर मेरे पास नेगेटिव आता है तो इसका मतलब क्या है, मेरे पास जो object और इमेज दोनों एक साइड ही रखे हैं जब भी मेरे पास magnification नेगेटिव आता है तब। यहाँ पे अगर magnification की मैग्नीट्यूड की बात करूँ तो वो एक से छोटा है, यानी इमेज कैसी बनेगी, स्मॉलर।
क्लियर है? अच्छा, वी मेरे पास नेगेटिव आया है, इसका मतलब इमेज कैसी बनेगी, रियल। रियल है, स्मॉलर इन साइज है। अब बची है बात इन्वर्टेड की, इरेक्ट है या इन्वर्टेड है। तो देखो यहाँ पे हाइट ऑफ इमेज हम निकाल लेते हैं। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें दे रखी है कितनी, दो centimetre, that is equal to minus two by seven. तो यहाँ से हाइट कितनी आ गई मेरे पास, minus four by seven. Minus sign आने का मतलब क्या है, इन्वर्टेड। और देखो ये हाइट ऑफ इमेज आई वो भी देखो एक से छोटी है, तो यानी स्मॉलर इन साइज, दो से छोटी है तो इसका मतलब स्मॉलर इन साइज। तो आज की क्लास में हमने न्यूमेरिकल्स देखा और mirror formula मैग्नीट्यूड, यानी आज की क्लास में सबसे पहले हमने क्या देखा, one by V plus one by U that is equal to one by F, ये पढ़ा है। Magnification height of image divide by height of object that is equal to minus V by U, ये दो चीज पढ़ी है। साइन कन्वेंशन पढ़े हैं। साइन कन्वेंशन क्या, रेज की डायरेक्शन में जो भी मेजरमेंट होगा वो पॉजिटिव लेना है और रेज के अपोजिट डायरेक्शन में नेगेटिव। कॉनकेव मिरर की बात करें तो focal length नेगेटिव, कॉन्वेक्स के केस में focal length पॉजिटिव आ जाएगी मेरी। अगर मेरे पास देखो यू नेगेटिव है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट रियल है। अगर वी मेरे पास क्या है, नेगेटिव, तो मेरे पास क्या है, इमेज रियल है। अगर वी है मेरे पास पॉजिटिव तो मेरे पास क्या है, वर ये हाँ रियल, तो मेरे पास क्या है, वर्चुअल इमेज है। Focal length अगर मेरे पास पॉजिटिव है, इसका मतलब मेरे पास कॉन्वेक्स मिरर है। अगर focal length है मेरे पास नेगेटिव तो मेरे पास है कॉनकेव मिरर। अगर मेरे पास Magnification का मैग्नीट्यूड एक से बड़ा है तो साइज क्या है, बिगर। अगर Magnification मेरा एक से छोटा है तो क्या है, स्मॉलर। अगर Magnification का मैग्नीट्यूड एक के इक्वल है तो क्या है मेरे पास, इक्वल इन साइज। क्लियर। तो आज की क्लास में हमने mirror formula, magnification और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम सोल्व की है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को बड़े अच्छे से समझ में आया होगा। हमारे चैनल से आप जुड़े रहें और आपसे रिलेटेड, आपकी क्लास से रिलेटेड जितनी भी वीडियोज आती है आप उनको लगातार देखते रहें और कमेंट्स करते रहें अपनी प्रॉब्लम्स को। जो आपको दिक्कत आती है कमेंट्स करें और आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। आप सभी के पास मेरे नंबर होंगे। सब्सक्राइब करें चैनल को, ये आपका ही चैनल है, और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए बोलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय।